दोस्तों, आप में से काफ़ी सारे लोग पूछ रहे थे कि सर आंसर राइटिंग कैसे करते हैं, तो अभी सर कर ही रहे थे आंसर राइटिंग, तो मैंने सोचा दिखा दूं। सर बताइए थोड़ा कुछ।
देखो, आंसर राइटिंग करते हो तो दो चीज का हमेशा ध्यान रखना। थोड़ा सा इधर दिखाओगे तब ना पता चलेगा स्टूडेंट को, वहां से दूर से कुछ नहीं पता चलता है, सामने दिखाओ, ठीक है। देखो, कभी भी आंसर राइटिंग करते हैं ना तो हमारे सामने दो चीज बहुत बड़ा चैलेंजिंग होता है। पहला, हमें क्या लिखना है, और उससे भी एक इंपॉर्टेंट हमारा स्पीड। तो कभी भी आंसर राइटिंग करो तो थोड़ा सा अपने माइंड में पहले सेटअप करो कि मुझे क्या लिखना है, क्या नहीं लिखना है, क्या छोड़ना है। देखो, हम मैथ रीजनिंग वगैरह में जैसे रफ वगैरह करते हैं ना, तो आंसर राइटिंग में भी पहले हमको साइड में रफ कर लेना है कि क्या लिखना है क्या नहीं लिखना है। उसके बाद हमको यहां से स्टार्ट करना है। टॉपिक हमारा माइंड में आ गया, स्पीड भी आ गया, दोनों को पकड़ करके हमको स्पीडली करना है। और एक इंपॉर्टेंट चीज को याद रखना है कि कभी भी आंसर राइटिंग करते हो तो आप ना फ्लो चार्ट का डायग्राम का यूज करो। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे ज्यादा ध्यान दो। जैसे कि मैं जीएस पेपर वन का कर रहा था तो आ, क्या कर रहा ना, पहले देखो आंसर राइटिंग ऐसे भी नहीं होता, पहले उसके बारे में भी स्टडी करना पड़ता तब ना आंसर राइटिंग होगा। तो करो, फ्लो चार्ट का इस्तेमाल करो, इससे मार्क्स तुम्हें अच्छे मिल जाते हैं। जैसे कि देखो पाल वंश, चोल शासक हो गए, होयसल का मंदिर निर्माण हो गया, तो इस सब के बारे में लिखो, थोड़ा शुद्ध शुद्ध लिखो, साफ साफ लिखो, जैसे कि जो जो कॉपी चेक कर रहा है उसको थोड़ा सा वो भाए, मतलब कि थोड़ा सा उसको अच्छा लगे, ठीक है। आप फ्लो चार्ट का यूज करो, साथ ही साथ।